विद्यार्थियों, देवरिया सीनियर सेकेंडरी स्कूल के ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का स्वागत है। विद्यार्थियों, पिछले व्याख्यान में हम सभी ने जाबिर हुसैन द्वारा लिखा गया गद्य पाठ सांवले सपनों की याद का अध्ययन किया। उस पाठ के प्रश्नोत्तर और उसका सारांश, इसको हम सभी पढ़े। आइए हम सभी क्षितिज भाग एक के काव्यखंड का बारहवां पाठ, जिसका शीर्षक है कैदी और कोकिला, आज हम सभी इसका अध्ययन करेंगे। कविता को पढ़ने से पहले आइए कवि के माखनलाल चतुर्वेदी के जीवन परिचय के बारे में जानें। आपको यहाँ चित्र में माखनलाल चतुर्वेदी का चित्र दर्शाया गया है। कवि के बारे में माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म मध्य प्रदेश के होशंगाबाद ज़िले के बाबई गांव में सन अठारह सौ नवासी में हुआ। मात्र 16 वर्ष की अवस्था में वे शिक्षक बने। बाद में अध्यापन कार्य छोड़कर उन्होंने प्रभा पत्रिका का संपादन शुरू किया। वे देशभक्त, कवि एवं प्रखर पत्रकार थे। उन्होंने कर्मवीर और प्रताप पत्रिका का सम, भी संपादन किया। सन उन्नीस सौ अड़सठ में उनका स्वर्गवास हो गया। हिम किरीटनी, साहित्य देवता, हिम तरंगिनी, वेणु लोक गूंजे धरा उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। उन्हें पद्म भूषण एवं साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। माखनलाल चतुर्वेदी की रचनाएं राष्ट्रीय भावना से परिपूर्ण हैं। उनमें स्वतंत्रता की चेतना के साथ देश के लिए त्याग और बलिदान की भावना मिलती है, इसलिए उन्हें एक भारतीय आत्मा कहा जाता है। इस उपनाम से उन्होंने कविताएं भी लिखी हैं। वे एक कवि कार्यकर्ता थे और स्वाधीनता आंदोलन के दौरान कई बार जेल गए। उन्होंने भक्ति, प्रेम और प्रकृति संबंधी कविताएं भी लिखी हैं। चतुर्वेदी जी कविता में शिल्प की तुलना में भाव को अधिक महत्व देते हैं। उन्होंने परंपरागत छंदबद्धता एवं तत्सम शब्दावली के साथ स्थान पर बोलचाल की भाषा के साथ साथ उर्दू फारसी के शब्दों का भी प्रयोग किया है। प्रस्तुत कविता भी जिसका शीर्षक है कैदी और कोकिला, जिसका अध्ययन हम सभी को करना है। यह कविता भी स्वाधीनता आंदोलन से जुड़ा हुआ है। कवि जब जेल में बंद होता है स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान, उसी समय जो परिस्थिति कवि को दिखाई पड़ती है, उस परिस्थिति के बाद कवि के मन में जो भाव उत्पन्न होते हैं, कवि उन अपने भावों को शब्दों के माध्यम से कविता में उकेरा है। विद्यार्थियों, आज के लिए इतना ही। कविता का सस्वर वाचन अगले व्याख्यान में प्रस्तुत किया जाएगा। धन्यवाद।